हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BSc pro classes में। दोस्तों अब उन इंतज़ार हुआ ख़त्म, आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी लास्ट वीडियो है ये यूनिट नंबर सेकंड की, और ये क्लास नंबर हमारी बाईसवीं है। ट्वेंटी टू हमने क्लास कर ली यूनिट नंबर सेकंड में। ये दोस्तों आप देख सकते हो कि अगर आपने हमारे साथ में बने रही हो, ट्वेंटी टू क्लास अगर आपने ली होगी तो ये आशा करता हूँ कि आपका जो कॉन्फिडेंस है वो मेरे हिसाब से सातवें आसमान तक पहुँच गया होगा। क्योंकि देखो सब्र देखो बहुत बड़ी चीज़ होती है, और देखो अगर आपने सब्र रखा हुआ तो आपकी देखो यूनिट नंबर सेकंड अब कंप्लीट होने वाली है। बस आज की जो क्लास है वो हमारी लास्ट क्लास है किसकी, यूनिट नंबर सेकंड की। उसके बाद में अपन यूनिट नंबर थर्ड के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों तो क्या है कि देखो सब्र सबसे बड़ी चीज़ आपने देख भी ली, और देखो अब आपने अगर सब्र रखा है और सब्र के साथ में चलते हुए हमारे साथ बने रहे तो बस देखो आपकी जो मेहनत है वो बेकार नहीं जाएगी। और देखो आपने धीरे धीरे आठ नंबर कंप्लीट कर लिए हैं। देखो आठ नंबर अपने आप में क्या है, देखो मायने रखते हैं। और देखो आपने बिल्कुल आराम से बिल्कुल शानदार तरीके से आठ नंबर आपने पक्के करते हुए अपनी मुट्ठी में ले लिए हैं दोस्तों। तो देखो इसी के साथ अपन चलते हैं और आज की जो क्लास है उसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज हम क्या करने वाले हैं। कोसी अनुक्रम का देखो आपने दो क्वेश्चन करे थे, दो क्वेश्चन करे थे, उनमें क्या किया था अपन ने, कोसी अनुक्रम नहीं है ये प्रूफ किया था, ठीक है। और उसके साथ में हमने कोसी अनुक्रम की दो थ्योरम करी और उसके अलावा कोसी अनुक्रम की आवश्यक एवं पर्याप्त शर्त के बारे में जाना। लेकिन अब एक क्वेश्चन आता है हमारे पास कि कोसी अनुक्रम जो हमने प्रूफ किया था वो नहीं था उसमें, ठीक है। अब बात करते हैं आज का जो क्वेश्चन होगा वो थोड़ा अलग क्वेश्चन होगा और अपने आप में दम रखता है क्वेश्चन, और शानदार अल्टीमेट क्वेश्चन आप बोल सकते हो उसको। तो देखो क्वेश्चन की बात करते हैं पहले, उसके उसके बाद अपन डिस्कस करते हैं क्वेश्चन के बारे में, देखते हैं क्वेश्चन क्या है। अब देखो हमारे पास क्वेश्चन हमारे सामने है, आप देख सकते हो आपके सामने कोसी अनुक्रम का शानदार अल्टीमेट क्वेश्चन आपके सामने है। मतलब आप इसको देखो यहाँ पे अपन इसको थ्री स्टार दे सकते हैं इस क्वेश्चन को, इतना अच्छा क्वेश्चन है ये। अब देखो यहाँ पे अपन क्वेश्चन को पहले पढ़ते हैं, उसके बाद में देखते हैं कि क्वेश्चन हमें क्या पूछने की कोशिश कर रहा है हमसे। तो देखो सबसे पहले अपन बात करते हैं कोसी अनुक्रम के अभिसरण के सामान्य सिद्धांत के द्वारा सिद्ध कीजिए कि अनुक्रम एक्स एन, जहाँ ये अनुक्रम दिया हुआ है हमें क्या है, वन माइनस का one upon two plus one upon three minus का one upon four dot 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 minus one की power n minus one dot one upon n अभिसारी है।
अब देखो यहाँ पे अपन कोसी अनुक्रम की बात कर रहे हैं, सुनना मेरी बात को, अपन बात कर रहे हैं कोसी अनुक्रम की। तो देखो कोसी अनुक्रम के अंतर्गत अपन क्या करते हैं, अब आपके दिमाग में अभिसारी शब्द को सोचते हुए आपके दिमाग में एक चीज़ आनी चाहिए, और वैसे आई भी होगी कि देखो हमने जितने भी अनुक्रम प्रूफ किए थे उसमें अपन ने देखा था कि वहाँ पे अपन ने अनुक्रम को प्रूफ करने के लिए अभिसारी प्रूफ करते थे। तो वहाँ पे अपन क्या करते थे कि हम एक दिष्ट वर्धमान बाउंडेड प्रूफ करते थे अनुक्रम के अंतर्गत। ध्यान से सुनना इस चीज़ को। लेकिन देखो अपन अब पढ़ रहे हैं कोसी अनुक्रम, और कोसी के अभिसरण के सामान्य सिद्धांत की अपन बात करते हैं। तो देखो अब इस टाइप के सवाल मैं बात करता हूँ आपसे, इस टाइप के सवाल अगर आपके कोसी अनुक्रम के आते हैं एग्जाम में तो ध्यान रखना उन क्वेश्चनों में हमें क्या फाइंड करना है, हमें एन नोट फाइंड करना है। पहली बात क्लियर कर देता हूँ मैं बिल्कुल साफ तरीके से। हमें अगर आप देखो सिंपल सी बात है, कोसी अनुक्रम के कैसे क्वेश्चन आते हैं, एक टाइप तो हमने पहले कर लिया है, कौन सा, जिसमें अपन प्रूफ करवाता है कि कोसी अनुक्रम नहीं है। तो सिंपल सी बात है, उसमें तो हमें क्या प्रूफ करना रहता है कि कोसी अनुक्रम नहीं है, ठीक है। दूसरा अपन देखते हैं वहाँ पे थ्योरम आ जाती है, थ्योरम के प्लस के साथ साथ पर्याप्तम आवश्यक शर्त आ जाती है। तीसरा जो हमारे पास क्वेश्चन आता है वो इस टाइप का आता है, अर्थात अपन बात करते हैं कि इस प्रकार पूछता है कि कोसी के अभिसरण के सामान्य सिद्धांत के द्वारा सिद्ध कीजिए कि अनुक्रम एक्स एन हमारे पास ये दी हुई है, इसको अपन को अभिसारी प्रूफ करना है। तो यहाँ पे कुछ भी नहीं करना, सिंपल गांठ बांध लो, हमें एन नोट का मान ज्ञात करना है। अब एन नोट का मान ज्ञात करना है, बस पहले तो आप ये समझो कि हमें एन नोट का मान ज्ञात करना है, फिर उसके बाद की बात है कि हमें एन नोट कैसे बात मतलब कैसे उसको अपन ज्ञात करेंगे, वो बात की बात है। सबसे पहले तो आप ये समझो कि हमें इस क्वेश्चन में एन नोट का मान ज्ञात करना है। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा कि हमें इस क्वेश्चन में एन नोट का मान ज्ञात करना है, सिंपल सी बात है। अब देखते हैं, अब उसको एन नोट को फाइंड करते हैं। देखो पता चल गया आपको, कारण मैंने आपको दे दिया, क्यों, क्योंकि अपन कारण की बात करते हैं, कोसी अनुक्रम में इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं उसमें अपन एन नोट ही फाइंड करेंगे। और, और आगे जो आपको कारण है डिटेल से आपको बात करते हैं, आपको धीरे धीरे अपने आप पता चल जाएगा कि हम इसमें एन नोट का मान क्यों ज्ञात करते हैं, ठीक है। अब देखो शानदार तरीके से देखना, बिल्कुल धीरे धीरे एकदम प्रूफ करते हैं अपन इसका। यहाँ पे तो प्रूफ पे चलते हैं अपन, तो हमें क्या करना पड़ेगा, देखो सिंपल सी बात है, हम यहाँ पे सिंपल एक्स एन हमारे पास क्या दिया हुआ है, एक्स एन की जो वैल्यू है हमारे पास एक्स एन, X N is equal to हमारे पास क्या दिया हुआ है, देखो ध्यान से समझना, शानदार क्वेश्चन है। वन माइनस का वन अपॉन टू प्लस का वन अपॉन थ्री माइनस का one upon four dot dot हमारे पास जो वैल्यू है वो कहाँ तक है, माइनस वन की power n minus one dot one upon n. ये हमें एक्स एन की वैल्यू दी हुई है, ठीक है। इसमें मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब देखो हमें कोसी अनुक्रम में एन नोट का मान ज्ञात करना है, आगे बात समझ में। तो कोसी अनुक्रम में एन नोट का मान ज्ञात करना है तो देखो कोसी अनुक्रम का जो फॉर्मूला है उसको भी अप्लाई करना पड़ेगा, और उसको अप्लाई करने के लिए आपको पता हो तो हमें किसकी आवश्यकता होती है, एक्स एन प्लस पी की। याद करो हमें फॉर्मूले में एक्स एन प्लस पी की आवश्यकता होती है, तो हमें ये निकालना पड़ेगा। कैसे निकालते हैं, देखो बिल्कुल सिंपल तरीका है हमारा। कैसे, ये अपने पास कितनी है, ये हमारे पास एन तक वैल्यू है, कितनी तक है, एन तक वैल्यू है। अब देखो इसके बाद की बात करते हैं अपन, कैसे, ध्यान से देखना एक बार आप। तो सिंपल सी बात है, हमारे पास आगे की वैल्यू रहेगी वो देखो वन माइनस का वन अपॉइंट टू प्लस हमारे पास जो सीरीज है ये कैसी आती है, अल्टरनेटिव, ठीक है। अर्थात अपन कह सकते हैं कि माइनस प्लस माइनस प्लस जो सीरीज होती है इसको अपन अल्टरनेटिव सीरीज बोलते हैं। तो देखो वन माइनस का one upon two plus one upon three minus का one upon four dot dot अपन बात करते हैं। तो यहाँ पे जो हमें वैल्यू मिलती है वो कितनी है, माइनस वन की पावर एन माइनस का वन डॉट वन अपॉन में एन, ठीक है। फिर देखो इसके आगे, इसके आगे अपन बात करते हैं, देखो ये कितनी है, एन माइनस का वन है। आगे देखो अब हमें वन अपॉन एन तक तो एन तक तो हमें ये पता ये मिल गई। अब हमें पी चाहिए तो कैसे निकालते हैं, आगे पद निकालते हैं। देखो ये कितना है, एन माइनस का वन, तो यहाँ पे क्या होगा, माइनस वन की पावर एन, यानी कि इससे अगला पद, और डॉट हमारे पास क्या होगा, one upon n plus one, ठीक है। इसके आगे वाला पद क्या होगा आपको पता होना चाहिए, माइनस वन की पावर कितना होगा, एन प्लस वन होगा। और यहाँ पे अपन बात करते हैं तो कितना हो जाएगा, one upon n plus two, ठीक है। फिर अपन डॉट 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 आगे लिख देते हैं और नीचे यहाँ लिखते हैं इसको कैसे, हमारे पास जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी वन माइनस वन, ठीक है, एन प्लस का पी डॉट हमारे पास जो वैल्यू मिलेगी वन अपॉन एन प्लस का पी। देखो हमारे पास एक्स एन का टर्म टर्म निकाल लिया और x N plus P, P का जो हमारे पास टर्म्स है उसको हमने निकाल लिया आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम क्या करते हैं, सिंपल इसको सोल्व करते हैं और हमें करना पड़ेगा यहाँ पे एक्स एन प्लस पी में से हम एक्स एन को माइनस कर देते हैं, ठीक है। एक्स एन प्लस पी को अपन माइनस करते हैं यहाँ पे तो हमें क्या वैल्यू प्राप्त होती है, आराम से देखना बिल्कुल शांत तरीके से। तो अपन क्या करते हैं, इसको ऊपर कर देते हैं यहाँ पे, बिल्कुल आराम से समझना एक एक कॉन्सेप्ट को, क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, देखा। तो अब करते हैं, देखो यहाँ पे नाउ अब करते हैं अपन, देखो हमें क्या करना पड़ेगा, X N plus P, X N plus P में से अपन माइनस करते हैं किसको, एक्स एन को माइनस कर देते हैं। तो हमारे पास जो वैल्यू मिलती है, देखो आप ध्यान से देखना, हमारे पास क्या वैल्यू मिलती है हमें, क्या मिलेगी, देखो यहीं पे अपन कैंसिल कर दे तो अच्छा रहेगा। कैसे, देखो हमारे पास जो वैल्यू हैं कहाँ तक कैंसिल होती है हमारे पास, कहाँ तक होंगी, देखो एक बार गौर से देखो, हमारे पास जो वैल्यूज़ हैं वो कहाँ तक हो जाएंगी कैंसिल। हमारे पास जो वैल्यू है देखो इतनी हमारे पास कैंसिल हो जाएगी। ये देखो अगर अपन बात करते हैं एक्स एन प्लस पी और एक्स एन में कहाँ तक वैल्यू है, देखो ये वैल्यू अपने पास है, ठीक है, यहाँ तक, और ये वैल्यू हमारे पास कैंसिल हो जाएगी। उसके बाद की जो वैल्यू बचेगी हमारे पास, देखो आराम से देखना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ पे सॉल्यूशन कर रहे देखना, आगे बढ़ने से क्या मतलब है। देखो सिंपल सी बात है, अपन इसको जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास ये वैल्यू है, ये सेम इसमें है, तो ये कैंसिल हो जाएगी आपस में, और हमारे पास बचेगी ये वैल्यू। तो इसको अपन सिंपल यहाँ पे सीधा लिख लेते हैं। तो क्या वैल्यू बचेगी, आराम से बिल्कुल शांत तरीके से देखने की कोशिश करना, माइनस वन की power N dot one upon N plus one, देखो ये बचेगी यहाँ तक। और उसके बाद अपन बात करते हैं यहाँ पे प्लस माइनस वन की power N plus one dot one upon N plus two dot dot अपन बात करते हैं यहाँ पे जो हमें वैल्यू प्राप्त होती है वो क्या होती है, माइनस वन की पावर एन प्लस पी। देखो ध्यान से देखना, बिल्कुल ध्यान तरीके से देखो, यहाँ पे जो हमारा टर्म्स रहेगा माइनस वन की पावर एन प्लस पी और माइनस का वन रहेगा। अपन ने यहाँ पे थोड़ी गलती कर दी, जब अपन ने X N plus P term निकाला तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे पास ये टर्म्स अपन ने निकाला, फिर उसके बाद अपन एन प्लस पी टर्म निकालते हैं ना, तो आपको पता होगा यहाँ पे जो टर्म्स हैं एक कम मिल रहा है हमें, उसी प्रकार हमें पी में भी एक टर्म्स कम मिलेगा, तो यहाँ पे हमसे गलती हो गई, तो इसको सुधार लेते हैं। और यहाँ पे भी जो हमारे पास टर्म्स बचेगा वो एन प्लस पी माइनस का वन टर्म्स हमारे पास बचेगा। बिल्कुल सही है, एकदम शानदार तरीके से इसको समझा। अब देखो आगे अपन बात करते हैं, देखो ध्यान से देखना। अब आपका सवाल ये रहेगा, कईयों के माइंड में अगर उठता है तो कोई बात नहीं, और वो सवाल कैसे उठ रहा होगा और उठना भी चाहिए। देखो ध्यान से देखना आप, यहाँ पे हमारे पास जो सीरीज़ थी आपने गौर किया हो तो हमारे पास कैसी थी, अल्टरनेटिव सीरीज़ थी, अर्थात plus minus plus minus plus minus चल रही थी। लेकिन आपका यहाँ पे सवाल होगा कि यहाँ पे जो सीरीज़ है वो प्लस माइनस प्लस माइनस नहीं है, लेकिन आपने इसको ध्यान से नहीं देखा है। यहाँ पे जो सीरीज़ मौजूद है ना ये प्लस माइनस प्लस माइनस में ही है। वो कैसे, देखो समझो, ध्यान से समझो। हमारे पास जो यहाँ पे सीरीज़ बची हुई है ना माइनस करने के बाद में भी, तो ये सीरीज़ है वो भी हमारे पास अल्टरनेटिव सीरीज़ है, अर्थात प्लस माइनस प्लस माइनस वाली सीरीज़ है। कैसे, ध्यान से देखना आप यहाँ पे कैलकुलेशन पे।
देखो x n plus p, sorry यहाँ प्लस आएगा, फिर पी अपन माइनस एक्स एन कर रहे हैं यहाँ पे, इज इक्वल टू, यदि अपन ध्यान से देखना यहाँ पे माइनस वन की पावर एन को कॉमन ले लेते हैं सब में से, तो यहाँ पे ध्यान से देखना ये जो वैल्यू बचती है हमारे पास, देखो वन एन प्लस वन, फिर उसके बाद में यहाँ पे जो वैल्यू बचेगी वो क्या बचेगी, देखो अपन ने माइनस वन की पावर माइनस वन की पावर एन को तो ले लिया बाहर, क्या बचेगा अब देखो माइनस वन की पावर वन, तो माइनस वन की पावर वन क्या होती है, माइनस का वन, तो यहाँ पे जो वैल्यू बचेगी वो बचेगी माइनस का वन अपॉन एन प्लस का टू बचेगा। उसी प्रकार आगे बचेगी, देखो यहाँ पे जो वैल्यू रहेगी वो क्या बचेगी हमारे पास, ध्यान से देखो आगे जो वैल्यू बचेगी यहाँ पे क्या बचेगी, माइनस वन की पावर दो बचेगी, तो वो कितना आएगा प्लस में one upon n plus three, आगे जो वैल्यू बचेगी माइनस का one upon n plus four. तो देखो बन गई हमारी, देखो बिल्कुल शानदार तरीके से अपन यहाँ पे क्या कह सकते हैं, हमारे पास जो लास्ट में वैल्यू बचेगी वो बचेगी माइनस वन की पावर पी माइनस का वन, ठीक है, dot one upon n plus का पी, हमारे पास ये बचेगा लास्ट में। तो आपका कईयों का कॉमन सवाल रहता है कि देखो कईयों ने क्लिक किया भी होगा, कईयों ने नहीं भी करा होगा, तो ठीक है, अगर क्लिक नहीं भी हुआ तो कोई बात नहीं, अगर हो भी हो भी गया हो तो कोई बात नहीं, मैंने आपको कारण दे दिया यहाँ पे, सिंपल सी बात है। तो देखो ध्यान से देखना, हमारे पास जो सीरीज़ है अभी भी अल्टरनेटिव सीरीज़ है, अर्थात प्लस माइनस प्लस माइनस की हमारे पास जो सीरीज़ है वो बनी हुई है हमारे पास। तो देखो इतना हमने काम करा अभी तक कि हमारे पास जो वैल्यू मिलती है लास्ट तक x n plus p minus का जो एक्स एन है, यहाँ तक अपने इसको सोल्व कर दिया है। इतना माइनस करने के बाद में हमने क्या करा है, माइनस वन की पावर एन कर दिया, उसके बाद में हमने ये अल्टरनेटिव सीरीज़ हमारी है, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो आगे, अब आपको थोड़ा सा क्या है कि अपना विवेक और बुद्धि का इस्तेमाल करना है, वो कैसे बताते हैं, देखो रुको एक बार। तो अब देखना कैलकुलेशन बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होने वाली है, एक एक चीज़ को ध्यान से देखने की कष्ट करें। तो देखो ध्यान से देखना, अब आराम से बिल्कुल कैलकुलेशन को बिल्कुल इजी तरीके से देखना है। अब हमारे पास वैल्यू क्या है, मैं उसको वापस लिख देता हूँ। हमारे पास जो वैल्यू है काम आएगी, देखो क्या है हमारे पास value, x n plus p minus का x n is equal to हमने माइनस वन की पावर एन को बाहर ले लिया था और हमारे पास जो अंदर वैल्यू बची थी वो क्या बची थी, देखो एन प्लस वन माइनस का one upon n plus two plus का one upon n plus three minus का one upon n plus four dot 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 हमारे पास जो वैल्यू बची माइनस वन की पावर पी माइनस का one dot one upon n plus p.
तो ये वैल्यू हमारे पास मिली है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो आपको थोड़ा सा मैंने बोला था कि अपने विवेक का इस्तेमाल करना पड़ेगा। कैसे? बुद्धि का इस्तेमाल करना पड़ेगा। हमें वैल्यू चाहिए कोसी अनुक्रम की, और कोसी अनुक्रम का आपको फॉर्मूला पता हो, हमें चाहिए मॉडुलस में वैल्यू चाहिए। किसमें चाहिए? मॉडुलस में। तो इतना सा आपको अपना दिमाग लगाना पड़ेगा। तो अब क्या करते हैं, दोनों तरफ अपन मॉडुलस लगा देते हैं। ध्यान से देखना, मॉडुलस अप्लाई करने पर तो मॉडुलस लगा देते हैं दोनों तरफ, दोनों तरफ लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक तरफ नहीं लगा सकते, दोनों तरफ लगा दिया हमने। बिल्कुल भाई देखो माइनस वन की पावर एन है हमारे पास, ब्रैकेट हमारे पास है one upon n plus one minus का one upon n plus two plus one upon n plus three minus का one upon n plus four dot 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 minus one की पावर पी माइनस का one dot one upon n plus p dot, और मॉडुलस हमारा लग गया है। कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल शांत तरीके से आ गया आपको बात समझ में, बिल्कुल शानदार तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो, अब देखो हमें चाहिए मॉडुलस इधर, आपको पता हो तो हमें एल एच एस अर्थात लेफ्ट हैंड साइड में हमें मॉडुलस चाहिए, यानी किस प्रकार x n plus p minus x n, ये हमारा क्या कहता है फॉर्मूला कहता है कोसी अनुक्रम का। लेकिन हमें इस साइड में ये मॉडुलस का चिन्ह नहीं चाहिए, तो हमें इस मॉडुलस के चिन्ह को हटाना पड़ेगा, और इसको हटाने के लिए हमें थोड़े से पापड़ बेलने पड़ेंगे। सबसे पहले तो देखो मॉडुलस हमने यहाँ पे लगाया है तो मॉडुलस का भी कुछ काम रहेगा। कैसे कि ये मॉडुलस है हमारे पास, ये माइनस के चिन्ह को ख़त्म कर देगा, अर्थात नष्ट कर देगा, बर्बाद कर देगा। तो ये एक स्टेप और लिख देते हैं अपन यहाँ पे, अर्थात अपन कह सकते हैं यहाँ पे एक्स एन प्लस पी हमारे पास है, माइनस का एक्स एन है हमारे पास, मॉडुलस में अपन बात करते हैं तो हमारे पास देखो जितने भी टर्म्स हैं, ये माइनस, ये माइनस है, इसको कर देगा बर्बाद मॉडुलस। तो हम क्या लिख देते हैं आराम से, हमारे पास जो वैल्यू मिलती है देखो one upon n plus one minus का one upon n plus two plus का one upon n plus three minus का one upon n plus four dot dot. देखो अपन ये वैल्यू लिखें या नहीं लिखें कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे, अपन को केवल इससे काम है, ठीक है। आप इसको छोड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इतनी वैल्यू हमने यहाँ पे ले ली है। अब देखो मैंने आपसे कहा, अब देखो मैंने आपसे क्या कहा है कि हमें मॉडुलस को हटाना है कहाँ से, और वो भी राइट हैंड साइड से। अब ये तो बड़ी चिंता का विषय है कि हम इसको कैसे हटाएं और क्यों हटाना है, इसका भी आपको, ये भी आपको पता होना चाहिए कि हमें क्यों हटा रहे हैं इसको, क्योंकि हमें केवल लेफ्ट हैंड साइड में आपने फॉर्मूले में देखा हो तो मॉडुलस आता है, और राइट हैंड साइड में अपन बात करते हैं तो हमें फॉर्मूले में मॉडुलस नहीं मिलता है। तो भाई देखो हमें मॉडुलस को हटाना पड़ेगा।
हटाना पड़ेगा। तो हम इसको किस प्रकार हटाते हैं, देखो ध्यान से देखना। हमें ये पता है कि अगर अपन देख सकते हैं अंदर अगर वैल्यू, अगर अपन देखते हैं मॉडुलस में अगर अंदर वैल्यूज़ अगर पॉजिटिव में होती हैं, सारी अगर पॉजिटिव में उपस्थित होती हैं, ध्यान से सुनना, कॉन्सेप्ट अच्छा है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, वैसे ध्यान से समझो इस चीज़ को। कॉन्सेप्ट्स हैं, देखो कॉन्सेप्ट्स को ध्यान से, मतलब अगर आपका जो स्तर है, लेवल है, वो आपको बनाना चाहते हो अगर आप, तो देखो कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा। अगर आपसे कोई भी पूछ लिया जाए, मतलब कोई भी व्यक्ति आपसे, कोई भी पर्सन आपसे कोई पूछ लिए, अगर मान लो यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट है उसको पूछ ले, तो देखो आपका लेवल वहीं से बनता है। तो देखो ध्यान से समझो इस कॉन्सेप्ट को, ध्यान से समझो, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट को आपको ध्यान से समझना है। और यहाँ पे मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमें यहाँ पे क्या वैल्यू चाहिए, मॉडुलस हम किस प्रकार हटा सकते हैं। अगर मॉडुलस के अंतर्गत यदि वैल्यूज़ सारी पॉजिटिव में उपस्थित होती हैं तो हम मॉडुलस को आराम से हटा देते हैं, क्योंकि कोई भी नेगेटिव वैल्यू वहाँ पे उपस्थित नहीं होती है। तो यानी कि मॉडुलस लगाओ या नहीं लगाओ, क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू पे अगर अपन मॉडुलस लगाते हैं या नहीं लगाते हैं कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन माइनस माइनस अगर कोई वैल्यू होती है, अगर उस पर मॉडुलस लगा देते हैं तो माइनस को ख़त्म कर देता है, अर्थात वैल्यू चेंज हो जाती है। तो देखो इसी के कारण हम देखो कैसे हम इसको बनाते हैं और किस प्रकार इसको सोल्व करते हैं। तो ध्यान से देखना अपन क्या करते हैं इसके लिए। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखो सिंपल अपन क्या करते हैं, इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं, ठीक है। क्या लेते हैं, एलसीएम ले लेते हैं। और देखना ध्यान से, इनका दोनों का एलसीएम लेते हैं अपन, तो क्या आता है हमारे पास, एन प्लस का वन और एन प्लस का टू आता है हमारे पास। तो ध्यान से देखना, यहाँ पे देखो एन से एन कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास क्या बचेगा, आपको थोड़ा सा पता हो, हमारे पास जो वैल्यू बचेगी वो प्लस का वन बचेगी यहाँ पे। तो हमारे पास क्या बच गया, one upon n plus one n plus two बच गया। उसी प्रकार देखो हम क्या करते हैं, उसी प्रकार इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं तो प्लस आएगा, और यहाँ पे देखो इन दोनों का एलसीएम लेंगे अपन तो यहाँ पे जो वैल्यू मिलेगी हमें पॉजिटिव मिलेगी। ध्यान से समझना इस कॉन्सेप्ट को। तो यहाँ पे वैल्यू मिल गई हमारे पास वन। अब देखो हमारे पास मॉडुलस के अंतर्गत जितनी भी वैल्यूज़ हैं वो सारी पॉजिटिव में बन गई हैं, आप आराम से देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो उसके बाद में अपन को क्या करना है, अब आराम से अपन मॉडुलस को हटा सकते हैं। तो मॉडुलस को हटा देते हैं अपन, हमारा काम बन गया। हमें मॉडुलस को हटाना था और मॉडुलस हमारा हट चुका है, तो मॉडुलस को हम हटा देंगे, हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, वन अपॉन एन प्लस का वन, एन प्लस का टू, प्लस में हमारे पास वन अपॉन एन प्लस का थ्री एन प्लस का फोर हमारे पास बच जाएगा, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो हम वापस हम वापस से इन इस वैल्यू को वापस इसी प्रकार लिख देते हैं। किस प्रकार? इस प्रकार लिख देते हैं वापस one upon n plus one minus का one upon n plus two, इस प्रकार हम आराम से इस वैल्यू को लिख देते हैं भाई, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो सिंपल सी बात, अपन इस वैल्यू को इस, इस तरह का लिखते हैं, फिर आपका सवाल रहेगा क्यों, कारण मिलेगा, कारण मिलेगा, थोड़ा आप धैर्य धारण करो। तो एक्स एन प्लस पी हमारे पास वैल्यू है, माइनस का एक्स एन हमारे पास है, मॉडुलस की अपन बात कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो सिंपल सी बात है, मैंने आपसे कहा मॉडुलस को हमने हटा दिया है, इसको थोड़ा अपन ऊपर कर लेते हैं साथ के साथ ही। तो देखो हमने क्या करा, सिंपल यहाँ पे यहाँ पे अपन कर देते हैं। देखो हमारे पास सिंपल, इसको अपन उसी प्रकार लिखते हैं, किस प्रकार, simple one upon n plus का वन माइनस का one upon n plus two लिखते हैं, लिख सकते हैं इसको आराम से। और क्यों लिख रहे हैं वापस अपन ऐसा, उसका भी आपको कारण मिलेगा। प्लस का one upon n plus three minus का one upon n plus four. तो ध्यान से देखना आगे अपन क्या क्या चेंजेस कर रहे हैं, क्योंकि देखो इस क्वेश्चन में हमें अलग से क्या है, कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं, कुछ बदलाव करने पड़ते हैं, उसके बाद में ही ये क्वेश्चन सोल्व होता है। इस कारण से क्वेश्चन काफ़ी अच्छा बन जाता है। और इस तरह का अपन एक ही सवाल करेंगे, उसके बाद में इस तरह का पैटर्न का जो सवाल आएगा सेम आएगा, बिल्कुल डिट्टो पैटर्न अपन को फॉलो करना पड़ेगा और आराम से क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे। ठीक है, अब देखो हमने इसको वापस डिट्टो वैसे लिख दिया है, आगे अपन लगा देते हैं डॉट डॉट डॉट। अब देखो आगे फिर फिर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट अपन अप्लाई करते हैं, और वो कौन सा, देखो ध्यान से देखना क्या कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे। देखो हमारे पास x n plus p minus का एक्स एन हमारे पास है। अब देखना ध्यान से, वापस देखना बिल्कुल ध्यान से अपन क्या करते हैं, देखना, अब देखना बिल्कुल। अब अपन क्या करते हैं, इसमें one upon n plus one को ऐसे कैसे रहने देते हैं, लेकिन अपन क्या करते हैं, देखो ध्यान से देखो, यहाँ पे अपन माइनस से मल्टीप्लाई, अर्थात अपन कह सकते हैं माइनस कॉमन ले लो इन दोनों में। ध्यान से देखो इन दोनों में अपन ने माइनस कॉमन ले लिया, माइनस कॉमन ले लिया इन दोनों में, तो देखो आराम से अपन क्या लिख सकते हैं, one upon n plus two minus का one upon n plus three, यहाँ पे इधर माइनस आ गया। उसी प्रकार यहाँ पे देखो माइनस का अपन यहाँ पे कॉमन लेते हैं, one upon n plus four बचता है हमारे पास, और इसका जो अगला टर्म है वो है हमारे पास one upon n plus five, ये हमारे पास बचता है। अर्थात अपन ने क्या देखा, अपन ने यहाँ पे क्या देखा कि यहाँ पे जितनी भी वैल्यूज़ हो रही है वो माइनस हो रही है, माइनस की ये वैल्यू, फिर माइनस में ये वैल्यू, अर्थात जो कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको समझाने की कोशिश की जा रही है वो क्या है, वापस देखो ध्यान से आप, इसको अपन यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, ध्यान से देखना आप। वापस अपन देखो one upon n plus one minus का वन अपॉन, देखो इन दोनों का एलसीएम ले लेंगे अपन तो क्या आएगा, वही एन प्लस का टू एन प्लस का थ्री माइनस का one upon n plus four n plus five. देखो बिल्कुल अपन ने कुछ छोटे छोटे माइनर यहाँ पे चेंजेस किए हैं और उनकी सहायता से अपन यहाँ पे पहुँचे हैं। और यहाँ पे यहाँ पे अपन पहुँचते हैं तो देखो किसी कारण से पहुँचे हैं, अपन को कुछ वैल्यूज़ हमें निकालनी पड़ेगी तो वो इस मेथड से आती हैं। ये मेथड हमें फॉलो करना पड़ेगा तभी हमें वो चीज़ मिलेगी। तो सिंपल सी बात है। अब देखो यहाँ पे अपन पहुँचे हैं तो देखो इस चीज़ का भी अपन यहाँ पे पहुँचे हैं तो इस चीज़ का भी कोई फ़ायदा होगा तभी अपन यहाँ पे पहुँचे हैं। तो देखो यहाँ पे अपन एक कॉन्सेप्ट का यूज करने वाले हैं और वो भी शानदार कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे। देखो ध्यान से देखना, यहाँ पे आप देख सकते हो, देख सकते हो कि यहाँ पे जो वैल्यूज़ हैं, यहाँ पे जो वैल्यूज़ हैं आप यहाँ पे देख सकते हो, ये हमारे पास जितनी भी वैल्यूज़ हैं देखो आगे तक चलेगी, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे तक चलती रहेंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे जितनी भी वैल्यूज़ हैं ये सारी वैल्यूज़ सब्ट्रैक्ट हो रही हैं किस में से, one upon n plus one में से। क्या ये बात बिल्कुल सत्य है या नहीं है? सत्य है। ये जितनी भी वैल्यूज़ हैं सारी यहाँ पे जितनी भी देखो हमने इस प्रकार इसको बना दिया, अर्थात अपन आगे की जितनी भी वैल्यूज़ हैं उसको अपन इस प्रकार लिख सकते हैं माइनस पे। अर्थात अपन क्या कह सकते हैं कि सारी values one upon n plus one में से सब्ट्रैक्ट हो रही हैं, घट रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अब फिर वही बात, पीछे का जो कॉन्सेप्ट है, अपन ने एक क्वेश्चन किया था, आपको पता हो तो, अब जो कि शुरू शुरू में किया था, बिल्कुल जस्ट अपन टाइप नंबर फर्स्ट में क्वेश्चन पढ़ रहे थे और टाइप नंबर फर्स्ट में जब अपन बात कर रहे थे उसको बाउंडेड प्रूफ करते हैं किसी क्वेश्चन में, आपको पता हो एक क्वेश्चन था जिसमें अपन, मतलब एक नहीं दो तीन क्वेश्चन थे, जब अपन में टाइप नंबर फर्स्ट में बाउंडेड प्रूफ करते थे, परिबद्ध प्रूफ करते थे, तो जब अपन उसकी उच्चतम सीमा निकालते थे तो आपको पता हो तो यहाँ पे कुछ ऐसी वैल्यू आती थी थ्री माइनस ऐसे one upon n plus one आ गई। तो अर्थात अपन बात करते थे थ्री में से ये वैल्यू सब्ट्रैक्ट होती है हमारे पास, तो यहाँ पे अपन क्या कहते थे कि ये जो थ्री है इसमें से ये चीज़ माइनस होती है, तो यहाँ पे जो ये वैल्यूज़ है ये देखो तीन से बड़ी नहीं हो सकती। अर्थात अपन ने यहाँ पे आपको समझाने की कोशिश करी थी बहुत ही शानदार तरीके से कि जो वैल्यू है हमारे पास ये वाली, ये थ्री से बड़ी नहीं हो सकती। अर्थात यहाँ पे थ्री का थ्री आ सकता है यहाँ पे, लेकिन ये थ्री से बड़ी नहीं हो सकती ये वैल्यू। तो अपन ने क्या कहा था कि ये अपनी जो वैल्यू आएगी यहाँ पे, अपन यहाँ पे क्या लिखते थे, हमारे पास यहाँ पे एक्स एन लिखते थे। X n is equal to हमारे पास थ्री माइनस का one upon n plus one है। अर्थात अपन क्या लिखते थे कि ये जो अपना एक्स एन है इसकी वैल्यू है हमारे पास क्या होती थी, थ्री से छोटी मतलब आती थी हमेशा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अपन आराम से देख सकते हैं कि यहाँ पे जो वैल्यू है हमारी, देखो माइनस का one upon n plus one, इसमें से कुछ चीज़ घट रही है, तो आप यहाँ पे आराम से कह सकते हो कि इसकी वैल्यू है यहाँ पे थ्री से, अगर अपन इसको सोल्व करते हैं, इस पूरे को, इस पूरे को सोल्व करते हैं तो हमारे पास जो वैल्यू आती है वो देखो आराम से देख सकते हो आप, तीन से ज़्यादा नहीं आ सकती है किसी भी कंडीशन में, किसी भी कंडीशन में। तो हम यहाँ पे क्या लिखते थे, देखो आपको पता होगा, हम यहाँ पे लिखते थे बिल्कुल शानदार तरीके से, क्या लिखते थे यहाँ पे, less than greater than, greater than अपन ये लिखते थे थ्री। उसी कॉन्सेप्ट का अपन यहाँ पे यूज करने वाले हैं। यहाँ पे उसी प्रकार देखो one upon n plus one में से ये सारी चीज़ें सब्ट्रैक्ट हो रही हैं और सब्ट्रैक्ट हो रही हैं, अर्थात अपन क्या कर सकते हैं, अब आगे देखते हैं। इतना मेरे हिसाब से आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। क्या समझाया मैंने बिल्कुल शानदार तरीके से। अपन ने क्या कहा कि यहाँ पे जितनी भी वैल्यूज़ हैं हमने माइनस में बनाई, किसमें, नेगेटिव में। नेगेटिव में क्यों बनाई, हमने ये प्रदर्शित करने की कोशिश करी है, शो करने की कोशिश करी है कि जितनी भी वैल्यूज़ हैं ये सारी one upon n plus one में से सब्ट्रैक्ट हो रही है, माइनस हो रही है, माइनस हो रही हैं। तो इसका मतलब क्या है कि ये वैल्यू है हमारे पास, अर्थात x n plus p minus x n है, इसकी जो वैल्यू हमें मिलेगी वो क्या मिलेगी, वो अपन अपन को आगे पता चलेगा और उसको अपन आगे डिटेल से बात करेंगे। ठीक है, तो मेरे हिसाब से इतना कॉन्सेप्ट जो मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है कि ये वैल्यू है हमारे पास, ये वैल्यू है, ये one one upon n plus one में से सब्ट्रैक्ट हो रही है, सब्ट्रैक्ट हो रही है। मैं बार बार आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो इसका अपन यूज करेंगे कहाँ पे, देखो आगे देखते हैं अपन अब। तो देखो हमारे पास जो वैल्यू मिली है उस पीछे की वैल्यू को अपन भी यहाँ पे वापस लिख देते हैं। हमें क्या वैल्यू मिली है, देखो एक्स एन प्लस पी। देखो काफ़ी अच्छा सवाल है, इसलिए अपन इसमें टाइम दे रहे हैं प्रॉपर, प्रॉपर टाइम देके तभी हमें उसको समझने में आसानी रहेगी। तो one upon n plus one अपन बात करते हैं, यहाँ पे हमें वैल्यू मिली थी one upon n plus two n plus three minus one upon बात करते हैं अपन एन प्लस फोर और एन प्लस फाइव। तो मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करी है कि जितनी भी वैल्यूज़ हैं one upon n plus one में से सब्ट्रैक्ट हो रही हैं। अर्थात मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ बार बार कि ये वैल्यू है हमारे पास, ये वाली वैल्यू, ये पूरी वैल्यू है। देखो आप यहाँ पे कह सकते हो, क्या कह सकते हो कि ये वैल्यू है इसमें से सब्ट्रैक्ट हो रही है, अर्थात यहाँ पे ये पूरी वैल्यू होगी, इस पूरी वैल्यू का मान, ये पूरी जो वैल्यू होगी हमारे पास, इस पूरी वैल्यू का जो मान होगा हमारे पास वो किससे छोटा होगा, one upon N plus one से। सहमत हो इस बात से, और सहमत होना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इस कॉन्सेप्ट को हमने अनुक्रम के अंतर्गत टाइप नंबर फर्स्ट में जब अपन ने किया था तो हमने बार बार अपने, मैंने समझाया भी था, जब अपन परिबद्ध बाउंडेड प्रूफ करते थे उसकी उच्चतम सीमा निकालते थे तो हम उस कॉन्सेप्ट को बार बार कहते थे कि यहाँ पे जो एक्सन का मान है वो देखो यहाँ पे कोई भी जैसे राशि आ गई और यहाँ पे कोई भी सब्जेक्ट होता था तो हम कहते थे कि इसकी वैल्यू इससे क्या होती थी, इससे बड़ी नहीं आ सकती है। तो ये क्या हो गया हमारे पास, ग्रेटर देन हो गया। बिल्कुल इस कॉन्सेप्ट को बार बार मैं बताता था आपको, शानदार तरीके से बताया था मैंने, समझाया भी था वहाँ पे। तो उस कॉन्सेप्ट को यूज कर लो या फिर आप खुद समझ लो कि इसमें से अगर कोई चीज़ नेगेटिव यहाँ पे सब्ट्रैक्ट हो रही है तो ये चीज़ हमारी सबसे बड़ी होगी, अर्थात इससे बड़ी ये चीज़ होगी यहाँ पे, इससे लिख दिया। तो देखो फिर अपन क्या करते हैं, ये इसके बराबर है और ये, ये जो है इससे छोटी है तो ये भी इससे छोटी होगी। तो इस कॉन्सेप्ट का यूज करते हैं अपन। और यहाँ पे अपन ने क्या करा, देखो x n plus P minus का एक्स एन और ये हो गया less than one upon N plus one से, और इसको अपन समीकरण नंबर एक नाम दे देते हैं। देखो अब हमारा आराम से 80% काम कंप्लीट हो चुका है इस क्वेश्चन में। देखो हमने कितनी कैलकुलेशन करी, उसके बाद में हमने कितने कॉन्सेप्ट यूज़ करे, कुछ छोटे छोटे बदलाव भी करे, उसके बाद में हम इस नतीजे पर पहुँचे और हमने लास्ट में हमने क्या कहा कि जो x n plus P minus का जो एक्स एन है वो लेस देन होगा one upon N plus one से। अब देखते हैं आगे क्या होता है। अब देखो अपन ने यहाँ तक सोल्व कर दिया। अब देखो अपन किसका यूज करते हैं, अपन यूज करते हैं कोसी अनुक्रम की परिभाषा से। कोसी अनुक्रम की परिभाषा से, अनुक्रम की परिभाषा से, परिभाषा से। बस अब अपन जल्दी जल्दी सोल्व करते हैं। कोसी अनुक्रम की डेफिनेशन क्या कहती है, क्या कहती है, देखो simple, x n plus P minus का x n less than epsilon, समीकरण नंबर दो नाम दे देते हैं। फिर अपन समीकरण एक व दो की सहायता लेते हैं, दो की सहायता से, समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो की सहायता से, समीकरण एक और दो की सहायता से अपन क्या लिख सकते हैं, देखो आराम से देखने की कोशिश करना बिल्कुल शानदार तरीके से। देखो हम क्या कह सकते हैं, कि हमारे पास जो वैल्यू है, देखो ध्यान से देखना आप, हमारे पास जो वैल्यू है देखो ये है हमारे पास। अगर मान लो अपन एक इंक्लूटिव समझते हैं, एक समीका असमीका होती है, एक असमीका को समझते हैं उससे पहले क्या कि अगर वैल्यू जैसे मान लो ए है वो बी से छोटी है, ठीक है, ए है वो बी से छोटी है, और अपन बात करते हैं जो ए है वो सी से भी छोटी है, ठीक है। तो अपन इसको किस प्रकार लिखते हैं कि जो ए है वो बी से छोटी है, आगे बात समझ में, और उसके बाद में अपन लिखते हैं यहाँ पे जो बी है वो हमारी सी से छोटी है। तो देखो इसी असमीका का, इस इंक्लूटिव का यूज करते हुए अपन क्या लिखते हैं शानदार तरीके से आराम से, देखो ध्यान से देखो, हमारे पास ये वैल्यू है हमारे पास, ठीक है, हमारे पास ये वैल्यू है। समीकरण नंबर एक और दो की सहायता से अपन क्या लिखते हैं, देखो हमारे पास जो वैल्यू मिलती है, देखो हमारे पास क्या मिलती है, ध्यान से देखना आप, हमारे पास जो वैल्यू मिलती है हमारे पास क्या मिलती है, X N plus P minus का जो एक्स एन है हमारे पास, इसकी जो वैल्यू है हमारे पास one upon N plus one है, और इसकी जो वैल्यू होगी वो लेस देन होगी हमारे पास एप्सिलॉन। अर्थात हम क्या कह सकते हैं हमारे पास, देखो ध्यान से देखना आप, बिल्कुल शानदार तरीके से हमारा काम अब कंप्लीट होने वाला है कि one upon N plus one है, उसकी जो वैल्यू है वो लेस देन हो गई एप्सिलॉन से, ठीक है। अब देखो वही सिंपल कॉन्सेप्ट, हमें क्या किसका मान निकालना पड़ेगा, एन का मान निकालना पड़ेगा, क्यों, एन नोट निकालने के लिए, ठीक है। तो देखो एन का मान निकालते हैं यहाँ पे, तो एन का मान जो आएगा हमारे पास वो कितना आएगा, थोड़ा सा निकालो, कैसे कैसे निकालेंगे, देखो एन प्लस वन है हमारे पास, देखो इसको अपन अपॉन में ले आते हैं, कैसे, देखो अपन वन अपॉन कर देते हैं यहाँ पे एप्सिलॉन और ग्रेटर देन कर देते हैं प्लस वन, अर्थात अपन क्या कर देखो एप्सिलॉन को अपॉन में ले आए और एन प्लस वन को उधर ले गए, बिल्कुल सिंपल, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ अपन एक लाइन खींच देते हैं और यहाँ पे इसको यहाँ पे करते हैं, देखो सिंपल सी बात है। अब देखो एन का मान निकालना है, ग्रेटर देन हो गया, वन को अपन ने इधर भेज दिया तो क्या हो गया वन अपॉन एप्सिलॉन माइनस का वन। अब हमारे पास एन की वैल्यू आ चुकी है, अतः हमारा क्वेश्चन भी सॉल्व हो चुका है। अतः X N plus P minus का X N less than epsilon हमारे पास है for all N greater than N naught equal to की बात कर रहे हैं यहाँ पे, कोशी अनुक्रम की बात चल रही थी, इक्वल टू का ध्यान रखना, P belong to natural number, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे जो एन नोट की वैल्यू हो गई वो क्या होती है, greater than equal to one upon epsilon minus का वन।
और मैंने आपसे बार बार शुरू में कहा था कि हमें इस प्रकार के क्वेश्चन में, कोसी अनुक्रम के इस प्रकार के क्वेश्चन में हमें क्या वैल्यू या क्या फाइंड करना पड़ता है, हमें एन नोट फाइंड करना पड़ता है। तो लास्ट में हमने क्या देखा, हमने एन नोट फाइंड कर दिया है बिल्कुल शानदार तरीके से। हमने देखो यहाँ तक जो कैलकुलेशन करी है ना वो थोड़ी टफ पड़ती है। उसके बाद में तो हमने कोशी अनुक्रम के जो डेफिनेशन उसका उपयोग करा और इंक्लूड का यूज किया यहाँ पे, और उसके बाद हमने क्या कहा, इस इंक्लूड का यूज कर लिया यहाँ पे जो लिखी हुई है। उसके बाद में हमने यहाँ पे क्या कहा, इसकी जो वैल्यू है इससे क्या है छोटी है और इसकी जो वैल्यू है इससे छोटी है। तो यहाँ पे अपन ने यहाँ पे देखा, उसके बाद में यहाँ पे अपन इसका सोल्व करते हैं। उसके बाद में यहाँ पे सोल्व करते हुए यहाँ से हमने एन का मान निकाला, और एन का मान क्यों निकाला, क्योंकि हमें एन नोट का मान चाहिए, और एन नोट क्या होता है, एप्सिलॉन के ऊपर डिपेंड होता है। तो एप्सिलॉन के रूप में हमने एन का मान निकाला। तो यहाँ पे फिर अपन ने इस कंडीशन की यहाँ पे तुलना कर दी है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे देखो हमने क्या करा, सिंपल एन नोट का मान वन अपॉन एप्सिलॉन माइनस का वन। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में हमें एन नोट फाइंड करना पड़ता है। देखो हमने एन नोट फाइंड कर दिया बिल्कुल शानदार तरीके से, तो सोल्व हो गया हमारा, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो हमारी लास्ट एंड फाइनल थ्योरम इस unit number second की, और मैंने आपको कहा था, आपको पता हो तो देखो सिंपल सी बात है, एक क्वेश्चन अपन ने करा था इससे पहले आवश्यक पर्याप्त शर्त में। तो पर्याप्त शर्त में जब अपन क्या कर रहे थे, आपको याद हो थोड़ा बहुत आपने पढ़ा हो, तो जब अपन उसको सोल्व कर रहे थे तो हमें क्या प्रूफ करना था, हमें कोसी अनुक्रम हमें दिया हुआ था और हमें अभिसारी प्रूफ करना था। तो हमने एक स्टेटमेंट का यूज लिया था कि एक परिबद्ध अनुक्रम होता है, परिबद्ध अनुक्रम एक कैसा होता है, अभिसारी उपानुक्रम होता है, एक अभिसारी उपानुक्रम होता है। तो वो जो कॉन्सेप्ट है, वो जो थ्योरम है, उसको अपन सोल्व करते हैं, जो कि हमारी अगली थ्योरम रहेगी, तो उसको प्रूफ करते हैं अपन आप, वो हमारी लास्ट एंड फाइनल थ्योरम है इस यूनिट की। अब देखो हमारी जो थ्योरम है वो है उपानुक्रम के लिए बालजनो वाइस्ट्रास प्रमेय लास्ट एंड फाइनल थ्योरम है। और देखो ये पढ़ने से पहले देखो क्या करो कि आप वीडियो को कर दो पॉज, वीडियो को कर दो पॉज और क्या करो, सिंपल सी बात है, पाँच मिनट लगेंगे आपको। आप जाओ सीधा कहाँ पे, जो हमने बालजनो वाइस्ट्रास प्रमेय आपको अनुक्रम के लिए करवाई थी उसको पाँच मिनट में आप रिवीजन करो पहले। देखो जो हमने पीडीएफ आपको अपलोड की है टेलीग्राम चैनल पे, उसको आप डाउनलोड करो वहाँ पे, और वहाँ से आप सीधा जाके नोट में जो हमने नोट्स आपको प्रोवाइड करवा रखे हैं वहाँ पे देखो, अगर आपने बनाए भी हैं साथ के साथ तो अच्छी बात है। तो वहाँ पे आप जाओ सीधा और बालजनो वाइटस प्रमेय को रिवीजन करो, ठीक है। मतलब अगर आपको वो ये थ्योरम समझनी है बालजनो वाइटस प्रमेय, पाँच मिनट में समझा दूंगा बिल्कुल शानदार तरीके से। लेकिन शर्त है, क्या शर्त है, क्या कंडीशन है कि आपको पहले वो जो पहले अनुक्रम वाली बालजनो वाइटस प्रमेय मैंने बताई थी उसको पाँच मिनट ढंग से पढ़ना है। तो जल्दी जाओ, मत देखो इसको पहले, मत देखो, मैं बोल रहा हूँ ना, कुछ भी समझ में नहीं आएगा, कुछ भी सौ में से जीरो परसेंट समझ में आएगा अगर वो प्रमेय आपने नहीं पढ़ी है। बिल्कुल डायरेक्ट मैं यहाँ पे काम करने वाला हूँ, बिल्कुल शानदार तरीके से। लेकिन शर्त क्या है, आप पहले वहाँ पे उस थ्योरम को जल्दी पढ़ो, अभी जाके पढ़ो, ठीक है। तो पाँच मिनट वीडियो को पॉज करो और सबसे पहले वो पढ़ो, तभी आपके समझ में आएगी, अन्यथा नहीं आएगी। अब देखो, आशा करता हूँ आपने क्या करा होगा, आपने जाके पढ़ लिया होगा मेरे हिसाब से तो, और पढ़ लिया होगा तभी आपके फ़ायदे की बात है। अगर नहीं पढ़ा है ना तो पहले पढ़ो तब जाके देखो, नहीं तो मत देखो, साफ बोल रहा हूँ, क्लियर कट बोल रहा हूँ। अब देखो सिंपल सी बात है, हम इसके प्रूफ पे चलते हैं। पढ़ा हो तो कोई बात नहीं, नहीं पढ़ा हो तो आप देख लेना, आपको खुद ही समझ में नहीं आएगा। आप फिर वापस वीडियो को पॉज करोगे, आप खुद ही जाके पढ़ोगे, फिर उसको समझोगे, ये मेरी गारंटी है। अब देखो सीधी सी बात है, इस प्रमेय को अपन प्रूफ करते हैं और इस प्रमेय को पहले प्रूफ करते हैं तो सबसे पहले अपन स्टेटमेंट तो पढ़ लें, अपनी स्टेटमेंट ही नहीं पढ़ा तो स्टेटमेंट को पढ़ते हैं, उसके बाद में अपन प्रूफ करते हैं। मैंने आपसे कहा था कि अपन ने पर्याप्त शर्त में एक स्टेटमेंट का यूज लिया था और आपको पता हो, याद हो, आपने पढ़ा हो, तो प्रत्येक परिबद्ध अनुक्रम का एक अभिसारी उपानुक्रम होता है। इस स्टेटमेंट का अपन ने उपयोग करा था, किसमें, पर्याप्त शर्त में जब अपन ने प्रूफ किया था तो इस स्टेटमेंट का यूज लिया था। किसका, परिबद्ध अनुक्रम होता है, उसका एक अभिसारी उपानुक्रम होता है, इसका उपयोग करा था। तो उसको आज अपन प्रूफ कर देते हैं कि कैसे होता है, ठीक है। तो वो अपन आराम से फिर वहाँ पे क्या कर सकते हैं, अपन वहाँ पे अपन आराम से उस स्टेटमेंट का यूज कर सकते हैं, क्योंकि हमने ये प्रूफ कर दिया है। उसके बाद में देखो एग्जाम में इस प्रकार भी आ सकता है, ये प्रत्येक अभिसारी अनुक्रम का एक अभिसारी उपानुक्रम होता है। और देखो आप रिलेट करना चाहो, अगर आपके बेसिक अब धांसू या अच्छे तरीके से क्लियर हो चुके हैं, तो देखो आप यहाँ, यहाँ पे आप आराम से देख सकते हो कि अनुक्रम है और यहाँ पे क्या है, परिबद्ध। तो आप ध्यान से देखो कि जो अनुक्रम होता है ना, अभिसारी अनुक्रम, यहाँ पे जो अभिसारी अनुक्रम होता है ना, अभिसारी अनुक्रम वो बाउंडेड होता है। ये हमने अनुक्रम में बार बार प्रूफ किया है, आपको पता हो तो, क्योंकि अभिसारी अनुक्रम के अंतर्गत अपन क्या करते थे, उसको परिबद्ध प्रूफ करते थे और एक दिष्ट वर्धमान प्रूफ करते थे, तब जाके अनुक्रम अभिसारी होता था। अब देखो आपके बेसिक क्लियर हो गए हों तो आप चेक कर सकते हो स्वयं को, और आप देख सकते हो कि अगर आपका बेसिक क्लियर है तो यहाँ पे आप आराम से समझ सकते हो कि अभिसारी अनुक्रम जो होता है वो बाउंडेड भी होता है। तो दोनों अगर स्टेटमेंट है आप देखो तो दोनों तरीके से आपको एग्जामिनर घुमा सकता है। आपसे ऐसे पूछ सकता है कि प्रत्येक परिबद्ध अनुक्रम का एक अभिसारी उपानुक्रम होता है, और आपसे ऐसे भी पूछ सकता है कि प्रत्येक अभिसारी अनुक्रम का एक अभिसारी उपानुक्रम होता है। दोनों में हमें क्या प्रूफ करना है, अभिसारी उपानुक्रम होता है, ये प्रूफ करना है। तो सिंपल सी बात है, चलते हैं इसके प्रूफ पर। और देखो हमें वही लैंग्वेज लिखनी पड़ेगी सबसे पहले, तो जल्दी से जल्दी मैं लैंग्वेज को लिख देता हूँ। पहले क्या मैं एक साथ वीडियो को पॉज करता हूँ और उस लैंग्वेज को लिख देता हूँ, क्योंकि बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज है, उसमें समझने लायक ऐसी कोई बात नहीं है।
अब देखो हमें ये सिंपल सी रामायण लिखनी पड़ती है, तो मैंने आपको यहाँ पे डायरेक्ट प्रोवाइड करवा दी है लैंग्वेज। तो पहले लैंग्वेज को पढ़ लेते हैं, हमने क्या लिखी है कि माना एक्सन एक परिबद्ध अनुक्रम है जो हमें दिया हुआ है, तब हमें सिद्ध करना है, प्रूफ करना है इसका एक अभिसारी उपानुक्रम होता है। इसका क्या होता है, एक सबसीक्वेंस होता है, वो भी कन्वर्जेंट। देखो चूंकि अनुक्रम एक्सन एक परिबद्ध अनुक्रम है, तब अपन ने क्या माना कि ई क्या है, इसका परिसर समुच्चय है। इसलिए मैंने कहा था वो थ्योरम पहले पढ़ लो, उसके बाद में डिट्टो ये थ्योरम आपको समझ में आएगी। तो हमने वहाँ पे देखो हमने क्या समझा था, यहाँ पे ई है वो परिसर समुच्चय है, एक्सन यहाँ पे क्या है अनुक्रम है, और N belong to natural number होगा। तो इस प्रकार हमने क्या कहा कि ई क्या है, इसका परिसर समुच्चय है, किसका, परिबद्ध समुच्चय, सॉरी परिबद्ध अनुक्रम एक्सन का। तो ये हमें दिया हुआ था, इसका अपन ने उपयोग कर लिया और हमने ई क्या है परिसर समुच्चय मान लिया। अब देखो अगर ईमानदारी से आपने वो थ्योरम पढ़ी होगी तो हमने यहाँ पे अनुक्रम के अंतर्गत यहाँ पे हमने दो केस पढ़े थे। एक तो जो हमारा अनुक्रम होगा वो कैसा होगा, परिमित होगा और अपरिमित होगा। तो देखो मैंने यहाँ पे यहाँ पे बिल्कुल नहीं समझाऊंगा आपको, इसलिए मैंने आपको वो थ्योरम पढ़ने के लिए पहले कहा था, ठीक है। देखो सिंपल सी बात है, हमने यहाँ देखो यहाँ पे बाल जन्माष्टमी पर में जब हमने अनुक्रम में डिस्कस की थी तो मैंने आपको बताया था यहाँ पर यहाँ पर जो हमारा परिमित समुच्चय ई है, परिमित समुच्चय ई पर दो स्थितियों पर विचार करते हैं। दो कंडीशन मैंने आपको बताई थी, तो पहले उसको पढ़ो, तभी बोल रहा हूँ उसको पढ़ो, बिल्कुल शानदार क्लियर होगा, अन्यथा बिल्कुल क्लियर नहीं होगा। अगर आपके बिल्कुल साफ है पीछे का तो बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। विचार करते हैं तो देखो हम यहाँ पे परिसर समुच्चय ई की दो कंडीशनों पे विचार करते हैं, तो पीछे जाके पढ़ो, बिल्कुल शानदार समझ में आएगा। हम दो कंडीशन किसकी बात करते हैं, एक्सन हमारे पास क्या होगा परिमित, और एक्सन हमारा अपरिमित, बिल्कुल शानदार तरीके से समझ में आएगा। तो देखो अब चलते हैं आगे, केस नंबर फर्स्ट की बात करते हैं। अब हमारे पास केस नंबर फर्स्ट, तो केस नंबर फर्स्ट हमारा क्या कहता है, देखो ध्यान से देखना। केस नंबर फर्स्ट, तो केस नंबर फर्स्ट में यदि यदि हमारे पास जो ई है, ई क्या है हमारे पास, आ, परिसर समुच्चय है, तो ई क्या है हमारे पास परिमित है। यदि मान लो हमारे पास परिसर जो समुच्चय है अगर वो परिमित है, अगर वो परिमित है तो किस प्रकार हमें उपानुक्रम को क्या करते हैं अपन अभिसारी बताते हैं। तो देखो ध्यान से देखना, हम किस प्रकार जो हमारा उपानुक्रम है उसको अपन परिबद्ध बताते हैं यदि कंडीशन है ई परिमित है। तो देखो ध्यान से देखना, लैंग्वेज लिखते हैं शानदार तरीके से। यदि ध्यान से पढ़ते रहो साथ के साथ, यदि हमारे पास ई परिमित है, ई मतलब परिसर समुच्चय कैसा है, परिमित समुच्चय है, ये हमें दिया हुआ है, ठीक है। तब देखो, तब अनुक्रम एक्स एन में, ध्यान से देखना क्या लिख रहा हूं मैं, अनुक्रम एक्स एन में कम से कम, कम से कम, इसलिए बोल रहा हूँ वो थ्योरम पहले पढ़ो, बिल्कुल समझ में आएगा। फिर बोल रहा हूँ, बार बार बोलूँगा मैं आपको, तब तक आप उसको पढ़ नहीं लोगे। तब अनुक्रम एक्स एन में कम से कम एक अवयव, एक अवयव, एक अवयव ए, ए मान लेते हैं, एक अवयव ए अनंत बार, अनंत बार मान ग्रहण करता है। समझाया था मैंने आपको ये कॉन्सेप्ट वहाँ पे, अनंत मान ग्रहण करता है। तब, तब, तब क्या होगा, तब इसके, तब इसके उपानुक्रम में भी, उपानुक्रम में भी, तब इसके उपानुक्रम में भी अवयव, अवयव ए अनंत मान ग्रहण करता है, ग्रहण करता है। मैं आपसे पूछता हूँ कि ये जो लैंग्वेज हमने लिखी है ये आपके क्लियर है या नहीं है? नहीं है, इसका मतलब आपने वो थ्योरम ढंग से नहीं समझी है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, हमारे वीडियो लेक्चर पर जाना पड़ेगा, उसको समझो और पहले उसको अगर आपको समझ में आ गई ढंग से तब जाके आओ इस पर। अगर वो समझ में आ गई तो मेरे हिसाब से इसमें आपको एक परसेंट भी दिक्कत नहीं होगी। फिर भी अपने इसका रिवीजन कर देते हैं। यदि ई क्या है हमारे पास परिमेय समुच्चय है, तब एक अनुक्रम एक्सएन है, एक एक्सएन में कम से कम एक अवयव ऐसा होगा जो अनंत बार मान ग्रहण करता है। तब अपन बात करते हैं इसके उपानुक्रम की। अब जो उपानुक्रम बना होगा वो अनुक्रम से ही बना होगा। यदि अनुक्रम में ही एक अवयव अनंत बार मान ग्रहण करता हो तो गारंटी है, गारंटी है कि उसके उपानुक्रम में भी एक अवयव ऐसा होगा जो, जो अनंत बार मान ग्रहण करता हो। और मान लिया वो अवयव कौन सा है, ए है। अगर मान लो अनंत बार मान ग्रहण करता है, ठीक है, अगर अनंत बार मान ग्रहण करता है तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब तो ये हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, देखो ध्यान से समझने की कोशिश करना। अब देखो हमने क्या कह दिया है, हमने ये कह दिया है कि अनुक्रम एक्सएन में कम से कम एक अवयव ए अनंत बार मान ग्रहण करता है, तब उसमें उपानुक्रम में भी अवयव ए अनंत बार मान ग्रहण करता है। अतः यहाँ यहाँ देखो, अतः यहाँ ए उपानुक्रम, ए हमारे पास है वो उपानुक्रम की सीमा है, उपानुक्रम की सीमा है, अतः उपानुक्रम अभिसारी है, उपानुक्रम अभिसारी है। अब देखो हमें क्या प्रूफ करना था, हमें परिबद्ध दिया हुआ था, हमने केस नंबर फर्स्ट में उपानुक्रम को अभिसारी प्रूफ कर दिया है। लेकिन कई बच्चे जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं अर्थात इंटेलिजेंट हैं, उनके तो ये चीज़ अगर आपने पकड़ी हो तो पकड़ ली होगी। वो कैसे, यहाँ पे मान लो जो ए हमारे पास एलिमेंट था, अवयव था, वो अनंत बार पुनरावर्ती करता है, अनुक्रम में भी और उपानुक्रम में भी, ठीक है। तो अनंत बार अगर पुनरावर्ती करता होगा तो आपने ये दिमाग भी लगाया होगा, ठीक है, आपके दिमाग में आया होगा कि भाई अनंत बार पुनरावर्ती करता है और हमने ये डेफिनेशन पढ़ी है किसकी, लिमिट पॉइंट की, सीमा बिंदु की। उसमें कहा था हमने कि यदि कोई अवयव अनंत बार पुनरावर्ती करता है या अनंत बार मान ग्रहण करता है तो वो क्या होता है, या अनुक्रम या हो या उपानुक्रम हो, वो उसका लिमिट बिंदु या सीमा बिंदु कहलाता है। लेकिन यहाँ पे तो हमने डायरेक्ट क्या लिख दिया, यहाँ ए है उपानुक्रम की सीमा है, तो ये तो बात बहुत गलत लिख दी हमने, ये तो बात बहुत गलत लिख दी। कईयों के समझ में आ रहा होगा और कईयों के जो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है ना, उनके बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा होगा, ऊपर से जा रहा होगा, तो इसका मतलब आप समझ लो आपके कॉन्सेप्ट में कमी है। तो यहाँ पे ए है वो उपानुक्रम की सीमा है, ये हमने लिख दिया, लेकिन इसका कारण मिलेगा प्रॉपर। नीचे देखो आप, फिर देखो अगर मान लो अपन ने यहाँ पे क्या लिख दिया कि उपानुक्रम की सीमा है, तो यहाँ तक तो देखो उपानुक्रम अभिसारी हो गया, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन ये सीमा क्यों कह दी हमने ए को, उसको देखो ध्यान से, ध्यान से देखना, प्रॉपर कारण मिलेगा। देखो बिल्कुल देखो यहाँ पे अगर समझना है ना आपको, एक एक चीज़ का कारण मिलेगा। देखो एग्जाम्पल हमने देखा था, आपको पता हो किसमें, परिमित अनुक्रम के अंतर्गत अपन ने एग्जाम्पल देखा था। जब अपन ने पिछली बालजनो वास्टस पढ़ी थी तो हमने माइनस वन की पावर वन एक एग्जाम्पल आपको दिया था, ठीक है। तो वहाँ पे जो एग्जाम्पल था हमारे पास क्या हो गया, माइनस का वन, यहाँ पे प्लस का वन, ठीक है, ऐसा था हमारे पास, माइनस का वन फिर प्लस का वन, डॉट डॉट इस प्रकार था। ये तो हमारी एक अनुक्रम है एक्स एन। हमने यहाँ पे क्या माना है, हमने माना है कि इसकी सहायता से हमने एक उपानुक्रम मान लिया, ठीक है। हमने एक उपानुक्रम अर्थात अपन देखो क्या कह सकते हैं, देखो ध्यान से देखना आप, यहाँ पे हमारे पास ये एक्स एन है, ठीक है, ये एक्स एन है हमारे, हमारे पास माइनस वन की पावर एन है। इस एक्स एन का जो हमारे पास परिसर समुच्चय ई होगा वो क्या होगा, माइनस का वन और वन, क्योंकि जो वैल्यू है वो माइनस का वन से लेकर वन तक ही जा रही है। इतना समझ में, ये तो पहले ही बहुत पहले समझा दिया था आपको। अब देखो सिंपल सी बात है, ये अनुक्रम है, ये हमारे पास क्या है, अनुक्रम है, ठीक है। एक एक चीज़ को लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे, अनुक्रम है। अब बताओ इससे अपन अगर मान लो इससे अपन उपानुक्रम बनाते हैं तो कैसे बनेगी? दो तरीके से उपानुक्रम बन सकती है, या तो देखो माइनस का वन, माइनस का वन, माइनस का वन, माइनस का वन, डॉट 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 डॉट, और एक प्रकार से बन सकती है प्लस का वन, प्लस का वन, प्लस का वन, प्लस का वन, डॉट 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 डॉट। अब देखो मैं जो यहाँ पे आपको चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ उसको पकड़ना कैसे, ध्यान देना बिल्कुल ध्यान से, अच्छा कॉन्सेप्ट है। हमने यहाँ पे जो ए है वो उसको उपानुक्रम की सीमा लिमिट क्यों बता दी उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो हमारे पास अनुक्रम एक्सन था माइनस वन की पावर एन है, इसमें कितने अवयव हैं, plus minus plus minus plus minus अनंत अवयव हैं, ठीक है। हमने क्या करा, इसमें से उठाया और देखो minus one minus one minus one minus one minus one, ये हमने एक उपानुक्रम सब सीक्वेंस बना दिया। तो देखो हमने एक चीज़ कही है कि अनुक्रम में एक अवयव ऐसा होगा कि अनंत बार आया, ठीक है। तो मान लो कि वो अवयव कौन सा आ गया, माइनस का वन आ गया, ठीक है। तो माइनस का वन अनंत बार आ गया, ठीक है। तो वो क्या हो गया, उसकी लिमिट हो गई, लिमिट बिंदु पॉइंट सीमा बिंदु हो गया। लेकिन अगर अपन बात करते हैं उपानुक्रम की, तो देखो ध्यान से देखो, हमारे पास जो माइनस का जो वन है ना, हमने क्या बना दिया, इससे इसका सब सीक्वेंस बना दिया, अर्थात minus one minus one minus one ले लिया। तो यहाँ पे उपानुक्रम में एक अवयव ए है ऐसा है जो कौन सा है, माइनस का वन है। एक अवयव ऐसा है माइनस का वन जो कि क्या आ रहा है, अनंत बार आ रहा है, अनंत बार आ रहा है। तो लिमिट पॉइंट सीमा बिंदु की परिभाषा तो क्या कहती है कि वो उसका सीमा बिंदु कहलाएगा। लेकिन आप ध्यान से देखो इस उपानुक्रम के अंतर्गत केवल केवल माइनस का वन ही अवयव है। तो मैं आपसे पूछूं इसकी लिमिट क्या होगी, तो इसकी लिमिट भी माइनस का वन ही होगी। देखो कितनी तगड़ी थी, कितना अच्छा कॉन्सेप्ट था, आपको इतना डिटेल से कोई नहीं बताएगा। देखो हमने यहाँ पे सिंपल ए को उपानुक्रम की सीमा बता दी, तो कईयों के दिमाग में आया होगा क्यों बता दी, हमने इसलिए बता दी क्योंकि हमारे पास जो उपानुक्रम हमें मिली है उसके अंतर्गत केवल एक ही अवयव मौजूद है जो कि बार बार पुनरावर्ती कर रहा है। तो यदि एक अवयव बार बार पुनरावर्ती कर रहा है तो देखो इसका सीमा बिंदु भी माइनस का वन है और इसकी सीमा भी यही है, ठीक है। आ गई। अब अब मेरे हिसाब से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, आगे बात समझ में। तो इसी सहायता से हमने क्या कर दिया, ए को उपानुक्रम की सीमा बता दी, और यदि ए उपानुक्रम की सीमा है तो उपानुक्रम अभिसारी है, क्योंकि अभिसारी अनुक्रम की ही लिमिट उपस्थित होती है, अन्यथा नहीं होती है। तो जिसकी लिमिट उपस्थित होगी वो अभिसारी हो गई। बिल्कुल शानदार तरीके से समझ में आ गया मेरे हिसाब से तो, ठीक है। तो अब देखो ये एग्जाम्पल आपको एग्जाम में नहीं करना है, केवल समझाने के लिए, एक कॉन्सेप्ट के लिए आप, आपको ये एग्जाम्पल दिया गया है बिल्कुल शानदार तरीके से। अब देखो इसका केस नंबर सेकंड अपन बात करते हैं।
अब देखो इसके सेकंड केस की बात करते हैं अपन। यदि हमारे पास जो ई है परिसर समुच्चय है किसका, अनुक्रम एक्सएन का, वो अपरिमित हो, यहाँ पे साफ नहीं दिख रहा है, यहाँ पे इसको अपन यहाँ पे लिख दिया अपरिमित है। ई है हमारे पास वो कैसा है, अपरिमित है, ठीक है। तो देखो इसको कैसे, मतलब यहाँ पे अपन इसको इस कंडीशन में यानी केस नंबर सेकंड में हम जो उपानुक्रम है उसको अपन किस प्रकार अभिसारी बताते हैं, ठीक है, वो देखते हैं यहाँ पे। अब आराम से देखना बिल्कुल शानदार तरीके से, यानी कि अपरिमित होगा ई, उस कंडीशन में हम इसको कैसे बताते हैं, आ, किसको अपा उपानुक्रम है उसको अभिसारी कैसे बताते हैं उसको देखना आप। देखो यदि एक एक चीज़ को पकड़ने की कोशिश करना, यदि हमारे पास ई अपरिमित है, यदि ई अपरिमित है, इफ इनफाइनाइट है एवं परिबद्ध है। देखो ये जो लाइन है ना, ये काफ़ी अच्छी लाइन है और ये लाइन आपको तभी समझ में आएगी जब आपने, मैंने कहा था बालजनो वाइटस पर मैं पिछली वाली पढ़ो, क्योंकि ये जो लाइन है मैंने आपको एक एग्जाम्पल समझाया था, उसके माध्यम से मैंने आपको समझाने की कोशिश करी थी कि एक एग्जाम्पल है उसमें क्या है कि अनंत अवयव हैं लेकिन फिर भी क्या है वो बाउंडेड है, परिबद्ध है, समझाया था मैंने आपको और इसके लास्ट में मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। अगर आपने नहीं समझा तो कोई दिक्कत नहीं, इंतज़ार करो, लास्ट में समझाएंगे इस लाइन को कि एक अवयव ई है वो अपरिमित है लेकिन फिर भी परिबद्ध है। आगे बात समझ में। तो देखो यदि ई अपरिमित है एवं परिबद्ध है, ये हमें मानना पड़ेगा, तब हमें क्या करता है, तब हम जानते हैं, देखो तब हम तब हम जानते हैं कि जानते हैं तब हम जानते हैं प्रत्येक एवरी प्रत्येक परिबद्ध, प्रत्येक एवरी बाउंडेड, ठीक है, प्रत्येक परिबद्ध एवं अपरिमित समुच्चय, अपरिमित इनफाइनाइट सेट, अपरिमित समुच्चय का एक सीमा बिंदु होता है। अब देखो आगे ना बात, यहाँ पे देखो सीमा बिंदु की बात कर ली चुपचाप से, लेकिन वहाँ पे हमने सीमा बता दिया सीधा, क्योंकि उसमें केवल और केवल एक अवयव मौजूद था, इसलिए हमने केवल उसको सीमा बता दी, सीमा बिंदु की वहाँ पे बात ही नहीं करी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे देखो चुपचाप बात कर ली ना, अपरिमित समुच्चय का एक सीमा बिंदु होता है, आगे सीमा बिंदु की डेफिनेशन पर, इसलिए मैंने आपको बिल्कुल शानदार तरीके से समझाने की यहाँ पे कोशिश करी थी, ठीक है। तो यहाँ पे एक सीमा बिंदु होता है, आगे बात समझ में। तब अब देखो एक और रिक्वेस्ट आपसे है, अगर मान लो इन थ्योरम्स में अगर आप स्पीड बढ़ाते हो डेढ़ गुना दो गुना, तो उसको बढ़ाकर आप देखो बिल्कुल बराबर पे लिया हो, क्योंकि आपको जो कॉन्सेप्ट है वो स्किप हो जाएंगे और आपको समझ में बिल्कुल जीरो परसेंट आएगा। ठीक है, तो देखो एक अपरिमित समुच्चय का एक सीमा बिंदु होता है, तब अनुक्रम एक्सएन का भी एक सीमा बिंदु अल्फा होता है। तब अनुक्रम जो होता है हमारे पास, सीक्वेंस होती है हमारे पास अनुक्रम, हमारे पास जो एक्सएन होता है उसका भी हमारे पास एक क्या होता है, सीमा बिंदु, लिमिट पॉइंट, सीमा बिंदु अल्फा होता है। अब कई तो क्या है कि असमंजस में है कि ये लाइन कैसे लिख दी, और लेकिन कईयों ने जिसको मेरी बात मान ली हो, पिछली बाल जनोवास्टस पढ़ने का कष्ट कर लिया हो, तो उनके तो ये बिल्कुल कचरा लग रही होगी, बिल्कुल बोलिए तो क्या है वो का वो चेपा है, यहाँ पे सेम टू सेम कॉन्सेप्ट लिखा है, वही बात है। तो मेरा जो कहना मानेगा वो आगे आएगा। तो सिंपल सी बात है, कुछ भी नहीं लिखा हुआ है यहाँ पे। एक अनुक्रम है हमारे पास, अगर मान लो वो अपरिमित है, उसका परिसर समुच्चय एवं परिबद्ध है, तब हम जानते हैं कि प्रत्येक परिबद्ध एवं अपरिमित समुच्चय का एक सीमा बिंदु होता है, हम जानते हैं सीमा बिंदु होता है उसका, तब अनुक्रम एक्सएन का भी एक सीमा बिंदु अल्फा होता है। तब हम देखो क्या लिखते हैं, सिंपल सी बात है, हमारे पास जो एक्सएन है वो लेस देन एप्सिलॉन है एन के अनंत मानों के लिए, एन के अनंत मानों के लिए। कैसे, कारण मिलेगा प्रॉपर, ठीक है, अनंत मानों के लिए धैर्य रखिए थोड़ा सा। हमारे पास जो एक्सएन है, ठीक है, वो लेस देन होगा एप्सिलॉन एन के अनंत मानों के लिए। यदि अपन बात करते हैं, देखो ध्यान से देखना, यदि इसकी अपन उपानुक्रम बनाते हैं, देखो कैसे, इसकी जो उपानुक्रम के अवयव हैं, मान लो ये एक्सएन हमारे पास लेस देन एप्सिलॉन है, अगर जो एक्सएन हमारे पास है क्या है, अनुक्रम है, इसमें से उठा के हम क्या बनाते हैं, एक उपानुक्रम बनाते हैं। वो देखो आराम से, यहाँ पे देखो X V one comma X V two comma X V three dot dot अपन बात करते हैं। और यहाँ पे, यहाँ पे सिंपल सी बात है, यहाँ पे जो हमारे पास एक्स से वी के, सॉरी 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 अपन बात करते हैं एक्स वी वी के तो क्या है, उपानुक्रम है, लेकिन किसकी है ये, ये हमारे पास है एक्स एन का उपानुक्रम है। बिल्कुल सही बात है। देखो ध्यान से देखो, बिल्कुल ध्यान से समझने की कोशिश करो। हमने क्या लिखा है कि एक्स एन है वो लेस देन एप्सिलॉन है एन के अनंत मानों के लिए। फिर हमने क्या करा कि एक्स एन में से हमने टर्म्स उठाए X V one, X V two, X V three, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स वी के क्या है हमारा उपानुक्रम, और वो किसका है, अनुक्रम एक्स एन का उपानुक्रम है। तो यहाँ तक मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब देखो, अब देखो आगे चलते हैं, तब, तब अपन क्या करते हैं, तब देखो तब क्या लिखते हैं, देखो ध्यान से देखना, तब अपन लिखते हैं जो हमारे पास एक्स वी के माइनस का अल्फा लेस देन एप्सिलॉन, ये कहाँ से लिखा हमने, लिमिट की डेफिनेशन से, सीमा की परिभाषा से लिख दिया है। क्योंकि हमारे पास यदि मान लो, क्यों लिखा है, एक एक कॉन्सेप्ट का कारण मिलेगा, क्योंकि हमने वहाँ पे क्या लिखा था, हमने वहाँ पे लिखा था एक अनुक्रम है, ठीक है, एक अनुक्रम है, यदि उसके पास एक अल्फा सीमा बिंदु उपस्थित है, अगर मान लो उस अनुक्रम एक्सन से हमने एक उपानुक्रम एक्स वी के बना दिया तो उसके पास भी एक क्या होगा, एक सीमा बिंदु अल्फा उपस्थित होगा, क्योंकि यदि उस अनुक्रम का ही, उस एक्सन अनुक्रम का ही अल्फा सीमा बिंदु उपस्थित है, ठीक है, तो देखो डेफिनेटली बात है उसकी उपानुक्रम का भी अल्फा सीमा बिंदु उपस्थित होगा। तो यहाँ पे अपन ने क्या कर दिया, एक्स वी के माइनस का L comma sorry less than epsilon comma यहाँ पे क्या कर दिया, वी के के अनंत मानों के लिए। अब देखो यहाँ पे अगर उपानुक्रम की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे एन के अनंत मानों की हटाकर अपने वी के के अनंत मानों का, देखो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं, आपको पता होना चाहिए, बेसिक क्लियर होना चाहिए, अनंत मानों के लिए, मानों के लिए कोमा वही चीज़ परिमित को छोड़कर, ये कॉन्सेप्ट तो उन्होंने काफ़ी डिटेल से समझा था, आपको पता हो तो, परिमित को छोड़कर, और किस प्रकार हमने समझा था आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। फिर उसके बाद में हम क्या लिख सकते हैं, बिल्कुल अब तो देखो हमारी सोल्व हो चुकी है, एक्स वी के माइनस का अल्फा है वो लेस देन एप्सिलॉन है, ठीक है। यहाँ पे आराम से लिखते हैं वी के है वो ग्रेटर देन है वी के नोट से, ठीक है, और वी के कोमा जो वी के नोट है हमारा वो बिलोंग टू नेचुरल नंबर में करता है। वही अब तो आपको पता चल गया होगा हम किसका उपयोग करने वाले हैं, हम वही नोट नंबर सेकंड, हमारा नोट नंबर सेकंड तो कितना इंपॉर्टेंट है, बार बार आ जाता है कहीं पे भी, तो नोट नंबर सेकंड है उसका यूज करते हैं। यदि हमारे पास ऐसी कंडीशन आती है मॉडुलस एक्स से कुछ भी हो, एक्स माइनस का एल हो, तो हम उसको क्या लिख सकते हैं, आपको याद हो तो लिमिट एक्स वी के, और यहाँ पे आएगा हमारे पास क्या आएगा, इज इक्वल टू अल्फा, और यहाँ पे अपन बात करते हैं, देखो हमारे पास क्या आएगा, वी के टेंस टू इन्फिनिटी, ठीक है, इसकी गलती मत करना, वी के टेंस टू इन्फिनिटी आएगा यहाँ पे, और अल्फा होगा अतः, अतः यदि मान लो यदि हमारे पास उपानुक्रम की जो लिमिट है वो अल्फा आती है, तो ये लिमिट ही आ गई, तो देखो सिंपल सी बात है, हमारा जो अनुक्रम एक्स वी के है वो क्या है, अभिसारी होगा, अभिसारी होगा, क्योंकि जिसकी लिमिट होती है वो अभिसारी होता है। अब देखो सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है, और वो क्या सिंपल सी बात है, ध्यान से देखना आप यहाँ पे, बिल्कुल शानदार समझने की कोशिश करना। और वो क्या है कि उसको तो देखो केस नंबर फर्स्ट को तो हमने उस एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लिया था, तो केस नंबर सेकंड को भी एक एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझना पड़ेगा। देखो सिंपल सी बात है, केस नंबर सेकंड के लिए देखो हमने क्या लिया था, हमारे पास जो ई है वो क्या है, अपरिमित है, ध्यान से समझना, अपरिमित है।
क्योंकि आपको डायरेक्ट थ्योरम याद नहीं रहती, एग्जाम्पल के माध्यम से अगर थ्योरम्स को याद रखना रखना पड़े तो बिल्कुल आसान हो जाता है थ्योरम को याद करना। तो देखो हमारे पास जो एग्जाम्पल आता है ना, वो आता है हमारे पास x n is equal to, हमारे पास जो एग्जाम्पल आता है वो आता है वन अपॉन एन का। तो वन अपॉन में जो वैल्यू आती है देखो क्या आती है हमारे पास वन, ठीक है, प्लस का वन अपॉन टू प्लस का one upon three dot dot करके हमारे पास वैल्यू मिलती है। तो मैंने आपको समझाया था वहाँ पे उस टाइम पे कि जो वैल्यू है यहाँ पे देखो वन टू थ्री यानी कि बढ़ती जा रही है, इसमें जो उपस्थित अवयव हैं, ठीक है, इसमें जो उपस्थित अवयव हैं अनंत है और इसमें एक भी ऐसा अवयव उपस्थित नहीं है जो कि मतलब बार बार पुनरावृत्ति कर रहा हो। यानी कि फिर हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि हमारी जो सीमा बिंदु की डेफिनेशन नंबर फर्स्ट है वो फेल होती है और इसमें हम डेफिनेशन नंबर फर्स्ट का उपयोग नहीं कर सकते और ये, ये बता नहीं सकते कि यहाँ पे सीमा बिंदु क्या होगा। तो अपन डेफिनेशन डेफिनेशन जो सेकंड है उसका उपयोग करते हैं। तो हमने क्या देखा, देखो जो वैल्यूज़ हैं one, one by two, one by three, जितनी भी वैल्यूज़ हैं सारी जीरो की तरफ जाने की कोशिश कर रही हैं, अर्थात सबका जो मान है वो जीरो की तरफ कोशिश कर रही है जाने का। तो हमने क्या कहा कि ई है हमारे पास अपरिमित है, अर्थात इनफाइनाइट है, लेकिन फिर भी कैसा है, बाउंडेड है। कैसे? क्योंकि जितनी भी वैल्यूज़ हैं सब जीरो की तरफ जाने की कोशिश कर रही हैं, अर्थात जीरो क्या हो गया, इसका उच्च परिबंध हो गया, मतलब उच्च नहीं होगा इसके लिए। अगर बात करें नॉर्मली तो ये उच्च होगा, लेकिन देखो जीरो क्या होता है, छोटा होता है, तो ये क्या करें, ये हो जाएगा निम्न, ठीक है, और ये हो जाएगा अपना उच्च, क्योंकि जीरो होता है छोटा और एक होता है बड़ा, तो ये क्या हो जाएगा, ये इसका उच्च परिबंध हो जाएगा, ये उसका निम्न परिबंध हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, यदि अनुक्रम हमारे पास एक्स एन है, यदि ये अपने पास अल्फा है, अल्फा क्या हो जाएगा, देखो अल्फा की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि अल्फा अपने प्रतिवेश में कितने मान ग्रहण करता है, अनंत मान ग्रहण करता है। तो definition number second, limit point की डेफिनेशन नंबर सेकंड से क्या कह सकते हैं कि अनुक्रम एक्स एन एक जीरो है, हमारे पास क्या है, एक वास्तविक संख्या अल्फा है, तो अल्फा हमारे पास क्या रखता है, एक सीमा बिंदु रखता है। तो यदि एक्स एन एक सीमा बिंदु अल्फा रखता है, फिर उसके बाद में यदि मान लो इसी अनुक्रम में से एक्स एन में से हम एक उपानुक्रम बनाते हैं one plus one upon three plus one upon five dot dot dot, तो ये है, ये भी जीरो की तरफ जाने की कोशिश करेगी और ये भी अपने पास में एक अल्फा, एक अल्फा सीमा बिंदु रखेगा, गारंटीड। तो बस ये लिखा है अपन ऊपर, बिल्कुल अगर आप समझने की कोशिश करो तो ये का ये लिखा है, बस इस तरीके से अगर आप याद रखोगे थ्योरम्स को तो बिल्कुल शानदार तरीके से समझ में आएगी। और ये उदाहरण है केवल समझाने के लिए है, एग्जाम में आपको नहीं करना है, एग्जाम में केवल आपको ये करना है ऊपर जो मैंने आपको बताया है। तो बताओ आप, अब देखो कितनी, देखो unit नंबर जो सेकंड थी खतरनाक यूनिट है, मतलब एक एक कॉन्सेप्ट को समझाने में आपको टाइम लगता है। और देखो अब तो चैन की सांस आप ले सकते हो, क्योंकि unit number second यहीं पे खत्म, हमारी समाप्त ख़त्म हो जाती है, अर्थात समाप्त हो जाती है। तो यहाँ पे लिखते हैं अपन समाप्त।
और एक दिन ऐसा भी आएगा जब अपन real analysis के लास्ट में लिखेंगे समाप्त। तो देखो धीरे धीरे की बात होती है और पेशेंस की बात होती है और साथ के साथ जुड़े रहने की बात होती है। देखो मैंने तो साथ के साथ कोर्स करवा दिया यूनिट नंबर फर्स्ट का, फर्स्ट नहीं सेकंड, यूनिट नंबर सेकंड की। देखो अगर आप जो भी मेरे साथ पढ़ रहा है, साथ में जुड़ रहा है, जो भी मेरी वीडियो देख रहा है, तो वो भी हमारे साथ साथ में अगर यहाँ तक पहुँच गया है तो देखो मंजिल अब हमारी दूर नहीं है, real analysis ख़त्म हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपने यूनिट नंबर सेकंड को कंप्लीट कर लिया है तो ये मान लो आपने real analysis का फिफ्टी परसेंट कोर्स कंप्लीट कर दिया है, ये मान लो आप। क्योंकि अब जो बचा हुआ है ना, जो यूनिट नंबर थर्ड है, फोर्थ है, फिफ्थ है, क्योंकि यूनिट नंबर जो फर्स्ट है वो हमारी सेकंड बुक चलती है मैट्रिक स्पेस की, तो उसको आप अलग रख दो। लेकिन जो unit number second, third, fourth, fifth की बात करते हैं तो उसकी बात करते हैं फिफ्टी परसेंट कोर्स ये कवर करता है अकेला, है आठ नंबर का लेकिन कवर करेगा फिफ्टी परसेंट, क्योंकि बाकी जो हमारे पास थर्ड है, फोर्थ है, फिफ्थ है, वो बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल सिंपल। यानी कि प्रत्येक यूनिट में अपन सात से आठ लेक्चर, सात से आठ लेक्चर पढ़ेंगे उसमें। तो देख लो आप, अकेली जो है अपने पास वो देखो अकेली कितनी ले रही है, अकेली ने बाईस लेक्चर ले लिए, तो आप सोच सकते हो कितनी बड़ी यूनिट है और अपने आप में दम रखती है कि कॉन्सेप्ट आप देखो कितने डीपी डीपली कॉन्सेप्ट है। मतलब जो क्लास नंबर फर्स्ट के जो कॉन्सेप्ट था हमारा क्लास नंबर ट्वेंटी टू में काम आ रहा है, तो आप समझ सकते हो कितनी लिंक, मतलब कितनी डीप है ये। तो आप समझ सकते हो कि इसको अगर आपने, इस पर अगर आपने विजय प्राप्त कर ली तो आप समझ लो कि आपने झंडा गाड़ दिया, यानी कि अब आप कहीं नहीं रुकोगे और आप गारंटीड है real analysis में पार हो जाओगे। अर्थात आपके फोर्टी में से फोर्टी मार्क्स आ सकते हैं और गारंटीड अगर आप ढंग से मेहनत करोगे तो फोर्टी में से फोर्टी ज़रूर आएंगे। और अगर आपने टाइम पास अगर हमारे साथ जुड़े रहे और ओनली प्रैक्टिस करते हुए रहे तो फिर भी आपकी गारंटीड थर्टी फाइव प्लस मार्क्स ज़रूर आ जाएंगे, तो ये गारंटी है। तो देखो अब हमारी यूनिट नंबर फर्स्ट बार बार आती है मुंह में, तो यूनिट नंबर सेकंड देखो हमने कंप्लीट कर ली है शानदार तरीके से। अब हमारे पास जो कोर्स होगा वो बहुत ही जल्दी होने वाला है, क्योंकि अब कुछ बचा हुआ नहीं है। बिल्कुल शानदार तरीके से देखो यूनिट नंबर थर्ड पढ़ेंगे अपन और कल उसको स्टार्ट करेंगे शानदार तरीके से। तो मिलते हैं अब अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। देखो नोट्स की बात है तो नोट्स से अपन ने इस यूनिट के यूनिट नंबर सेकंड की पूरी के अपन ने टेलीग्राम चैनल पे नोट्स अपलोड करवा दिए हैं, तो वहाँ से आप सीधे डाउनलोड कर लो। पूरी के कर दिए एक साथ ही मैंने। अब देखो यूनिट नंबर अपन थर्ड स्टार्ट करेंगे, उसके बाद अपन उसके भी नोट्स अपन साथ के साथ प्रोवाइड वहाँ पे करवा देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो देखो वीडियो को लाइक शेयर सब कर दो, क्योंकि देखो इतना डीप कोई नहीं पढ़ाएगा आपको पूरी यूट्यूब चैनल पे, पूरी यूट्यूब पे आपको कोई नहीं पढ़ाएगा ऐसा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में।